Hey guys, welcome back to another motovlog. तो भाइयों, आज की मेरी इस वीडियो का पर्पस ये रहेगा यार, हम अपनी RC का माइलेज टेस्ट करेंगे। और माइलेज टेस्ट कैसे, टैकोमीटर में सारी इन्फॉर्मेशन दिखाता है, तुम लोगों को पता ही होगा। बाकी ये स्पीड वगैरह, गियर, RPM, ठीक है, पूरा जर्नी का माइलेज और कितने लीटर, कितना फ्यूल, टेम्परेचर वगैरह सब कुछ इसमें शो करता है। तो भाई बहुत लोगों के आपकी क्वेरीज आई थी, बहुत लोगों के कमेंट्स आए थे, वो कह रहे थे नहीं यार, वो लोग ऐसे क्लेम करते थे कि नहीं तुम झूठ बोलते हो, उसका माइलेज इतना नहीं है। मैं बोलता था हमेशा हमेशा 40 के अबव ही रहता है माइलेज, बाकी डिपेंड करता है राइडर राइडर पे, बट मेरा हमेशा 40 के अबव ही रहा है। तो बहुत लोग क्लेम करते थे कि नहीं ये इतना नहीं आता, 25 आता है, 30 आता है, मतलब बहुत लोगों के कमेंट आए थे। तो मैंने सोचा यार क्यों ना इस टॉपिक पे एक वीडियो बना ली जाए, तो आप लोगों को भी थोड़ा क्लैरिफाई हो जाएगा और मैं आपको एक रियल एग्जाम्पल भी दे दूंगा कि हाँ भाई इतना सही में देती है बाइक, ठीक है। तो अब मैं बाइक ऑफ कर देता हूँ एक बार, और ये पूरा जो स्ट्रेच है मैं घर तक का भी एक पूरा व्लॉग बनाऊँगा। और 24 किलोमीटर है यहाँ से मेरा घर, तो उसमें मेरे बाइक कितना माइलेज देती है वो आपको अच्छे से शो हो जाएगा। एक बार मैं बाइक ऑफ करके फिर से कर लेते हैं। ये मैंने फिर स्विच ऑफ, देख ही सकते हो टैकोमीटर ऑफ हो गया इसका। अब मैं ऑन कर लेता हूँ एंड अब तुम देख ही सकते हो मैं यहाँ पे लगाता हूँ तो माइलेज कुछ शो नहीं हो रहा है, ठीक है, ऑब्वियसली शो नहीं होगा। अब जब मैं जर्नी चालू करूँगा तो फिर ये यहाँ पे दिखाएगा, ये लीटर पर किलोमीटर दिखा रहा है इसमें, पर 100 किलोमीटर, और यहीं पे माइलेज दिखाता है, ये किलोमीटर पर लीटर यहाँ पे माइलेज दिखाएगा। तो आपको मैं एंड में दिखाता हूँ कि इसने कितना माइलेज दिया पूरी 24 किलोमीटर के स्ट्रेच में। So let's get started. तो चलो चलते हैं भाई लोग। और तुम ये भी देख सकते हो कि भाई मैं कैसे चला रहा हूँ बाइक इस पूरे स्ट्रेच में, क्योंकि काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि भाई ऐसे क्या हम फिर सिर्फ तीसरे गियर में ही चलाएं, चौथे गियर में ही चलाएं माइलेज के लिए। तो देखो भाई, जहाँ जैसे मैं राइडिंग मेरी जैसा मेरा राइडिंग स्टाइल है भाई, मुझे लगता है ये कुछ अलग है यार, मोस्टली लोग ऐसे ही चलाते होंगे। तो देख लो अभी बाइक फिफ्थ गियर में है, 70 की स्पीड है और मैं सिक्स्थ गियर लगा दिया है। अभी यहाँ पे अपना माइलेज शो करेगा ये थोड़ी देर में, वो कैलकुलेट करता है, थोड़ा टाइम लगता है उसमें, फिर माइलेज शो करता रहेगा। ये देखो ब्रेक भी खूब लगते हैं, ऐसा नहीं है कि बस मैं हाईवे पे चला रहा हूँ तो कोई ब्रेकिंग वगैरह, कोई ब्रेक वगैरह यूज़ नहीं कर रहा हूँ, क्लच ज़्यादा दबा रहा हूँ, क्लच भी मुझे बहुत दबाना पड़ता है, ठीक है, एक्सीलेट वगैरह भी इस हिसाब से करता हूँ। तो देख लो भाई, एक तरीके से भाई लोग सिटी राइड है एक तरीके से ये, तो उसमें तुम्हें क्लैरिफाई हो जाएगा कि सिटी में बाइक कितना माइलेज दे देती है। ये देखा शो करना शुरू कर दिया ना 2.5। ये देखो ये अंकल जी, अरे भाई पीछे तो देख ले स्कॉर्पियो।
ये 40 किलोमीटर पर लीटर से शो कर दिया है, स्टार्ट कर दिया दिखाना। अब जैसे जैसे मैं राइड करूँगा, प्रॉपरली करूँगा तो ये बढ़ेगा, और ज़्यादा अगर मैं रश ड्राइविंग करता हूँ तो ये घटेगा ऑब्वियसली। ये तो तुम लोगों को सिंपल लॉजिक पता ही होगा जहाँ तक है। तो मेरे भाई मुझे रेगुलरली देखते हैं उन्हें पता है कि यार मेरा ऑफिस चालू है। और बाकी अगर कोई नई ऑडियंस आती है, अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो भाई मैं बता देता हूँ, आज डेट है 26, ठीक है, 26/5 है और मैं ऑफिस से आ रहा हूँ इस समय। तो ये मैं समझना है कि भाई लॉकडाउन में बाहर घूम रहा हूँ या सिंपली व्लॉग बनाने के लिए बाहर निकला हूँ। Stay home stay safe. ये बैरिकेटिंग वगैरह देख के तुम लोग समझ ही पा रहे होगे कि लॉकडाउन वाला टाइम चल रहा है, लॉकडाउन 4.0। इसमें काफ़ी सारे लोग अब बाहर निकलने लग गए हैं यार, क्योंकि ऑब्वियसली भाई इतना टाइम हो गया है, अब लोग भी घर पे कितना बैठेंगे, तो उनके ऑफिस वगैरह और किसी के ज़रूरी काम में बिजनेस लोगों ने थोड़ा धीरे धीरे गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए अपना चालू कर दिया है धीरे धीरे। तो आपको ऑफिस टाइमिंग में काफ़ी लोग दिख जाएंगे सड़कों पे। तो भाई प्रचंड गर्मी का मौसम चल रहा है एकदम, और तुमने देख ही रखा है, मेरे हाफ टी शर्ट पहनी हुई है मैंने। भाई इस टाइम में समय बाइक चलाना यार अपने आप में चैलेंज वाली बात है, मतलब गर्म हवा के ऐसे थप्पड़ से लगता है ना भाई। पर क्या करें यार, ऑफिस तो जाना ही है। इस टाइम में यार मई जून जुलाई के मौसम में राइडर्स भी काफ़ी कम हो जाते हैं सड़कों पे, तो ऑब्वियसली इतनी गर्मी में यार बाइक राइड करना पॉसिबल नहीं होता या। और अब तो लॉकडाउन वैसे लग गया है, इतना बड़ी महामारी और आ गई है, तो जो अच्छे अच्छे प्लान्स थे यार इस साल में वो सब जो है उन पर पानी फिर चुका है, कोरोना फिर चुका है यार ख्वाहिशों से। बट कोई नहीं, हर बुरे टाइम के बाद भाई अच्छा टाइम ज़रूर आता है, इस बात को हमेशा ध्यान रखना। तो जब ये सब ख़त्म होगा होपफुली हम फिर से बाहर निकलेंगे अपने राइडर दोस्तों के साथ और बढ़िया बढ़िया जगह घूमेंगे भाई, और तुम्हारे लिए अच्छा अच्छा कंटेंट लाते रहेंगे। अरे यार यहाँ रिपेयरिंग चल रही है, what the fuck यार। मैंने ये चीज़ देखी यार, तुम लोग वीडियो वगैरह तो खूब देख रहे हो आजकल, वैसे व्यूज़ वगैरह आ रहे हैं, बट यार तुम लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो भाई। सब्सक्राइब कर लिया करो भाई यार, हमने ऐसे क्या गुनाह कर रखे हैं सब्सक्राइब नहीं करते, ये बताओ भाई। सच बता रहा हूँ, मेहनत तो देखो हर चीज़ में लगती है, तो मैं सही बताऊँ दूर से यार हर किसी का काम आसान लगता है, पर जब उसमें खुद इन्वॉल्व होते हो तब पता लगता है कि इसकी वैल्यू और कितना डेडिकेशन चाहिए होता है हर काम को परफेक्टली करने के लिए। सच बताऊँ तो मुझे भी यार टाइम नहीं हुआ यूट्यूबिंग चालू करते हुए। यूट्यूबिंग मतलब in the sense moto vlogging करते हुए। पहले जब मैं यूट्यूब वगैरह वीडियो डालता था यार, मैं भी सोचता था कि भाई इन लोगों के तो मज़े हैं भाई, अपना बढ़िया कंटेंट वंटेंट बनाते हैं और वही पैसा वैसा हर किसी के दिमाग में आता है यार। ऑफ कोर्स आप लोगों के दिमाग में भी आता होगा कि भाई इस लड़के के तो मज़े हैं, ऐसे वैसा भी सही कमा लेता होगा यूट्यूब से और ये वो। बट भाई सच बताऊँ, जब घुसोगे ना तुम इसमें, पता लगेगा भाई क्या क्या इसके बाउंडेशन हैं और क्या क्या बेनिफिट्स हैं। प्लेटफॉर्म अच्छा है, नो डाउट, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, but all you need is dedication और रेगुलर अच्छा कंटेंट, बस ऑटोमेटिकली लोग तुमसे प्यार करने लग जाएंगे, जैसा कि आजकल आप लोग कर रहे हो। और एक एक सब्सक्राइबर जब भाई बढ़ता है ना, बाय गॉड इतनी खुशी होती है सच में, तब वैल्यू पता लगती है कि हाँ भाई सब्सक्राइबर्स की क्या वैल्यू है। तो भाई अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखो भाइयों। अब थोड़ा भगा लेते हैं ऐसे, वरना लोग कहेंगे कि भाई बाइक तो तेज चलाई नहीं, माइलेज तो आई गई। सड़क गीली है, रिपेयरिंग वर्क हो रहा था कल यहाँ पे, तो अभी तारकोल ढंग से अभी मुझे लग रहा है फिक्स नहीं हुआ है इस पर, अभी थोड़ा सा वेट ही है ये, तो आराम से चलानी पड़ेगी यहाँ पे थोड़ा। अभी 55.3 शो कर रहा है अभी भी। भाई तुम्हें मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ ये घर जाते जाते 50 के ऊपर का माइलेज तो ज़रूर आराम से निकाल दूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि यार अभी तो लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, तो इतनी ब्रेक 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 भी नहीं मारना पड़ रहा। वरना जैसे जब नोएडा पूरा ओपन होता है तो हाँ तब रश होता है, तब रोकनी पड़ती है बाइक वगैरह, तो भाई वही फिर तो 40 to 45 के बीच का निकल पाता है। बट अब मुझे पता है मैं आराम से 50 के ऊपर का निकाल दूंगा। I know my baby. भाई बीच बीच में थोड़ा मैं तो कमर सीधी कर लेता हूँ। फेयरिंग बाइक की ये बड़ी दिक्कत है यार, एकदम एग्रेसिव पोस्चर में बैठना पड़ता है बैक स्ट्रेट करके, तो कुछ टाइम बाद जो है पेन होने लग जाता है। इस वजह से थोड़ा सा मैं रिलैक्स हो जाता हूँ ऐसे स्ट्रेट बैठ के। ठीक है, मेन जो मेजर जो पेन होता है ना, देखो अब तो मेरे को आदत हो गई तब तो मुझे इतना फील होता नहीं है। स्टार्टिंग में जब मैं चलाता था तो भाई सबसे ज़्यादा पेन होता है तुम्हारा ट्रैप्स मसल में। अब जिन लोगों को ट्रैप मसल नहीं पता उन्हें मैं बता देता हूँ, जो नेक के साइड वाली जो मसल होती है ना, शोल्डर और नेक के बीच में, उसे ट्रैप कहते हैं। तो भाई सबसे ज़्यादा पेन तो वहाँ होता है। दूसरा, तुमने अगर पीछे बंदा ही बिठा रखा है और काफ़ी टाइम से चला रहे हो तो तुम्हारे पाम्स, जी हाँ भाई पाम्स, ये ऐसे दुखने लग जाते हैं ना यार। <laughs> ऐसा मन करता है साले बाइक खड़ी करो और आराम से रेस्ट करो आधे पौने घंटे, बहुत पेन करने लग जाते हैं। और लोअर बैक में वो डिपेंड करता है कि बंदा किस पोस्चर में बैठा है। कोई कोई लोग होते हैं वो थोड़ा वो बैक स्ट्रेट करके नहीं बैठते, मतलब उनका थोड़ा कैसे बताऊँ, मतलब कुबड़े वाला पोस्चर होता है, कुबड़ा इसे कहते हैं, अब पता नहीं भाई, कुबड़ा इन the sense, मतलब उनकी जो बैक होती है वो राउंडेड शेप में थोड़ी सी बेंड हो रखी होती है, उसे कहते हैं कुबड़ा। तो कुबड़े वाले पोस्चर में जो बैठते हैं भाई उनको ऑब्वियसली उनके तो लोअर बैक में पेन होगा ही। बाकी बैक स्ट्रेट करके बैठो तो लोअर बैक में तो मुझे आज तक कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। सबसे ज़्यादा पेन भाई पाउंस में होता है और यहाँ पे होता है ट्रैप मसल में, अभी भी होता है खैर, ज़्यादा देर तक राइड कर लो तो। ये देखो भाई लोग, देख लो भीड़ कितनी है यार, टनल में रेव करने का मज़ा ही अलग है। <laughs> भाई जो बंदा बाइकर और टनल में रेव ना करे, किस बात का बाइकर भाई। तो मैं सच बताऊं तो यार ये महामारी आई तो सब लोगों के लिए है, बट भाई इस रियलिटी में तो हमारे बस मजदूर भाइयों ने सफ़र करा है भाई, तो उन लोगों को रियलिटी पता ही है। लोग बेचारे दूसरी स्टेट से दूसरी स्टेटों में माइग्रेट हो रहे हैं, एक स्टेट से दूसरी स्टेटों में पैदल पैदल, वो भी भाई लोगों के पैरों में छाले पड़ गए चलते चलते, ये देखो। और दूसरी तरफ हमारी जनता, सो कॉल्ड रिस्पॉन्सिबल जनता, टिकटॉक वर्सेस यूट्यूब के चुतियापे में लगी पड़ी है। ये लोग बेचारे हम लोगों के लिए इतनी मेहनत करते हैं, दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, उसके बाद भी इन लोगों को इतना सहना पड़ता है यार, सच में शेम ऑन अस। पे तो बाइक पे नहीं चला जा रहा और ये लोग बेचारे पैदल पैदल अपनी फैमिलीज़ के साथ जा रहे हैं। तो यार इससे बड़ा मतलब बुरा टाइम हमारे देश के लिए क्या ही होगा, हमारे देश इनफैक्ट हमारी दुनिया के लिए क्या ही होगा यार। मैं तो ये कहता हूँ दुआ करो भगवान से यार ये टाइम जल्दी चला जाए और 2020 जैसा साल मेरी लाइफ में तो कभी ना आए, होप आप लोगों की लाइफ में भी ना आए, आप लोग भी ऐसे एक्सपेक्ट करते होगे। सबसे बुरा साल रहा है ये अब तक मेरी लाइफ का। तो 7.4 आज तो मुझे लग रहा है बाइक को भी पता ही वीडियो बन रही है, आज तो अलग ही परफॉर्मेंस दिखा रही है ये भी।
चल निकल भाई। Oh baby, that's hot. The mighty Jaguar XE, beautiful car. Finally हम अपने मोहल्ले में पहुंच चुके हैं और ये रहा अपना घर। और माइलेज तुम देख ही रहे हो कितना है, 56.9 ये दिख रहा है इसमें भी, देखो 56.9। आराम से बाइक को अंदर कर दूँ ज़रा मैं। She is hot ना। तो भाई होप तुम लोगों को यकीन हो गया होगा थोड़ा। देख रहे हो 56.9 माइलेज दिखा रहा है, 57 करीब, ठीक है। तो भाई वीडियो को अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों को शेयर करो और भाई प्लीज़ सब्सक्राइब तो करना ही है। अपनी 1K की फैमिली जल्दी ही बनानी है हमें, तो फटाफट सब्सक्राइब कर दो और 1K subscriber की फैमिली बना दो फटाफट। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।